नमस्कार मेरे तिनसेन भारती आज हम बात करेंगे भारत और नेपाल की बीच रेलवे लाइन को लेकर बिहार को लोगें के लिए एक बड़ी खुसकबरी सामने आ रही है बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द भारत से नेपाल जाने के लिए सीधी रेलाइन सेवा की सुरुवात होने वाली है बताया जो यह भी जा रहा है कि बहुत ही जल्द नेपाल से बिराट नगर की बीच में रेलवे की सुरुवात होने वाली है और इस बार यह ट्रेन पुर्णिया से होकर गुजरेगी इस ट्रेन की सुरुवात हो जाने से ना सिर्फ ट्रेन से आमागवन की सुब्धा में बढ़ोतरी होगी बलकि अंताराश्टी ये बजारक से भी लोगों को ज्यादा फाइदा मिलने वाला है और एक तरस कहले की समान क धुलाई से जो परशानी का सामना करना पड़ता था उससे अब लोगों को निजात मिलने वाला है साथ ये भी बताया जा रहा है कि भारती रेलवे से राजस्व में बरहुतरी देखने को मिलने वाली है बिहार के पुर्णिया से रेलवे लाइन की सुरुवात को लेकर बोल नेपाल के बीचे में बूभी अधीग्रहन का मामला कर लिया जाएगा विहार पहुंचे एन्यफ रेलवे लीए के अंसल गुपता ने यह वी बताया कि नेपाल से रेलवे कनेक्टिवीटी के लिए परियास काफी दिनों से चल रहा था इस करेक्टिवीटी की सुरुवात ह हो जाने के बाद से अब मार्स 2023 तक बिराट नगर तक पैसेंजर ट्रेनों की सुरुआत की बात कही जा रही है। अब रेल मार्क से करने की अपील की गई है। की बीच के संबंधों को देखें तो बारत और नेपाल के बीच में रोटी और बेटी का समन रहा है। बतादे कि इन दोनों ही देशों के लिए एक दूसरे देश में रोजगार के लिए आते और जाते रहें। साथे साथ एक दूसरे देशों के बीच में साधी विवाह के लिहाज से भी यह काफी महत पूर्ण रहा है। आपको जानकर अर्षचर्ज होगा कि पुर्णिया और कोसी परमंडल के इस तरह के संबंध लंबे समय से देखने को मिलते रहे हैं। और एक लंबी परमपरा जो है भारत और नेपाल के बीच में चलिया रहे हैं। बेटी और रोटी का जो संबंध है वो यहीं से निकल कर सामने आया है। अगर हम व्यापार्क नेजरे से इसे देखें तो दोनों ही देश एक दूसरे पर कमोबेस निर्वर हैं। जैसे कि नेपाल की सरकार भारत से नमक, तेल, खाध्यान, उर्बरक के साथ साथ कई समान लाते हैं। तो भारत के लोग भी नेपाल से कई समानों को लेते हैं जैसे कि टौफीयां, बिस्कित, नमकीन, सिग्रेट, कपड़ा आदी। आपको बता दें कि अभी तक भारत और नेपाल के बीच में व्यापारिक ट्रकों के माध्यम से होता रहा। लेकिन अब ट्रेनों की सुरुवात होगी तो यह बैपारिक द्रिश्टिकों से काफी महत्पूर्ण होने वाला है। पूर्ण पहल माना जा रहा है।